Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है व्हाट is substation. Industries में जो Substation और Substation बिल्डिंग का नाम पे जो सुनते हैं वो होता क्या है। जो जितना भी Non-Electrical बैकग्राउंड का पीपल है उसका बहुत बार ये सवाल होता है इस Substation होता क्या है और वो Substation का अंदर क्या रहते हैं। ठीक है, वो सवाल को आंसर है इस वीडियो में। और इसका जो नेक्स्ट पार्ट टू का वीडियो है ये दो पार्ट में बना रहे हैं फ्रेंड्स। ये दोनों पार्ट का वीडियो अगर आप देखेगा तो आपका Substation का पूरा क्लियर हो जाएगा फंडामेंटल। ठीक है फ्रेंड्स, आज का वीडियो में Substation का क्या कॉन्सेप्ट है, Industries में वो Substation या Substation बिल्डिंग्स का क्या रिक्वायरमेंट है, उसके बारे में आज का वीडियो में इन डिटेल समझ लेंगे फ्रेंड्स। इसका जो नेक्स्ट पार्ट टू का वीडियो में हम लोग वो Substation बिल्डिंग में क्या होता है वो हम लोग इन डिटेल डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, जो फर्स्ट वीडियो है पार्ट वन का वीडियो है, इसमें हम लोग समझ लेंगे Substation का कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली Substation का क्या रिक्वायरमेंट है और होता क्या है, इसका क्या ज़रूरत है Industries में। इसके समझने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप Substation का अंदर छोड़ दीजिए, फर्स्ट आपका घर पे जो Electrical system ऑलरेडी है उसका आपको एक बार ओवरव्यू बता देता हूँ फ्रेंड्स। अगर उसका आप क्लियरली समझ लिया तो आपका घर पे Electrical system कैसे रहते हैं, अगर उसका आप क्लियरली अगर समझ गया तो आप इंडस्ट्री में भी आपका Substation क्या होता है उसका आपको समझना बहुत ही आसान हो जाता है। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग समझ लेंगे हमारा घर पे क्या रहते हैं हमारा Electrical system. ठीक है, घर पे Electrical system क्या रहता है इसको समझने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपका घर पे इलेक्ट्रिकल सप्लाई क्यों ज़रूरत है, आपका एक ही रीज़न है, आपका जो घर पे जितना भी लोड से इलेक्ट्रिकल लोड से उसको चलाने के लिए आपको इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए, राइट। सो चलाने के लिए जो इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए तो आपको आ, ये समझ लीजिए, आपको जो घर पे आपका इलेक्ट्रिकल लोड मतलब इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस जितना भी है वो क्या क्या रहते हैं अगर आप देखेगा तो उसमें दो क्लासिफिकेशन में आपको अभी डिवाइड कर रहा हूँ। एक आपका डायरेक्ट लोड है। डायरेक्ट लोड मतलब जो आपका घर पे कुछ भी है अगर स्विच ऑन करने से डायरेक्टली चला रहे हैं, मतलब कोई प्लग आप नहीं लगा रहे, कुछ भी नहीं लगा रहे, आपका एग्जिस्टिंग सिस्टम है, इसमें आपको डायरेक्टली स्विच ऑन करने से चल रहा है तो उसको मैं बता रहा हूँ डायरेक्ट लोड है। वो होता है आपका जैसे सीलिंग फैन है, ठीक है, जो सीलिंग फ़ैन लगा है इसका स्विच ऑन करेगा तो सीलिंग फ़ैन घूम रहे हैं, या नहीं है तो कोई आपको वॉशरूम में या नहीं है तो आपका किचन में जो एग्जॉस्ट फैंस लगाते हैं वो भी आपको इस फ़ैन में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो मेजर लोड है वो आपका लाइटिंग लोड है। लाइटिंग में आपको डिफरेंट प्रकार का लाइट्स हो सकते हैं। ये आपको मैं एक दिखा रहा हूँ आपको जो फ्लोरेसेंट लैंप है, इसको आप ट्यूबलाइट का नाम पे जो मतलब जो कमर्शियल जनरली आपका बात में बोलते हैं ट्यूबलाइट बोलते हैं, नहीं तो आपको सी एफ एल लोड हो सकते हैं लाइट है, या नहीं तो इनकैंसेंट लैंप्स हो सकते हैं, कुछ भी मतलब जो लोड आजकल जो लाइट्स है एल ई डी लाइट्स है कुछ भी है। बेसिकली जो मेजर लोड है आपका डोमेस्टिक में एक फ़ैन है, दूसरा है लाइट है डायरेक्ट लोड में, राइट। और इंडस्ट मतलब इनडायरेक्ट लोड में, इनडायरेक्ट लोड या इसको बोलते हैं हम लोग पावर सॉकेट में जो लगा रहे हैं, जो पावर सॉकेट मतलब, मतलब आप प्लग लगा रहे हैं इसके बाद स्विच ऑन कर रहे हैं, उसको मैं बोल रहा हूँ पावर सॉकेट लोड। मतलब जो भी लोड है आपको सॉकेट में प्लग जैसा घुसा के आप चला रहे हैं तो उसको पावर सॉकेट लोड है, वो आपको आएगा घर पे जैसा रेफ्रिजरेटर है या वॉशिंग मशीन है, डिश वॉशर है, या नहीं है तो ओ टी जी है, माइक्रोवेव है, केटल है, ब्रेड टोस्टर है, सो ऑन, मतलब जो भी है आर ओ है, कुछ भी है जो भी आपका आता है वो सब आपका पावर सॉकेट लोड से Industries में, राइट। मतलब sorry friends, power socket load से डोमेस्टिक में आपका घर पे, ठीक है। सो घर पे दो प्रकार का लोड है, एक डायरेक्ट लोड है, एक पावर सॉकेट लोड है। मतलब एक बिन, एक बिना प्लग वाला लोड है, एक प्लग वाला लोड है। मतलब बहुत मतलब आप नॉर्मल लैंग्वेज में बोलना है तो बिना प्लग वाला लोड है और प्लग वाला लोड है, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये दो प्रकार का लोड है आपको, राइट। ये दोनों का आपको चलाने के लिए आपको इलेक्ट्रिकल सप्लाई चाहिए। वो सप्लाई आता कैसे है आपका घर पे, एक बार मैं ओवरव्यू बता देता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। ये आपका लोड्स हो गया आपका घर पे। अभी सप्लाई कैसे आते हैं आपका घर पे, अगर आप देखेंगे तो सप्लाई फर्स्ट ऑफ ऑल है आपका जो पोल पे है, नहीं तो केबल से जो भी आ रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं सर्विस लाइन बोलते हैं, ठीक है। जो सर्विस लाइन आ गया था, इसके बाद आपका जो एनर्जी मीटर में आएगा, फ्यूज सर्किट में आएगा, इसके बाद आपका एक मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में आएगा, ये आपका घर का अंदर रहेगा, ठीक है। ये आपका घर का अंदर रहेगा। जितना भी सर्विस लाइन है, मीटर है, इसका फ्यूज़ है, वो बेसिकली बाहर रह सकते हैं, बाहर ही रहते हैं मोस्टली। लेकिन जो आपका घर का अंदर रहेगा उस सिस्टम को ही हम लोग समझ लेंगे। सो घर का अंदर है सबसे फर्स्ट आपका आता है मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। ये कैसे रहते हैं फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे तो ये आपका मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है। इसमें आप देखिएगा तो जो ये आपको जो 63 एम्पियर है ये ऐसे रहते हैं, 32 एम्पियर का जो मेन एमसीबी रहते हैं, और इसके बाद एक ईएलसी भी रहते हैं, ठीक है। इसके बाद डिफरेंट एमसीबी से सिंगल पोल का, ठीक है, डिफरेंट एमसीबी से आपको रहते हैं, 16 या 10 एम्पियर का डिफरेंट एमसीबी रहते हैं, राइट, ठीक है। सो ये आपका मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड रहते हैं, राइट। मतलब आप ये समझ लीजिए जो मेन सप्लाई आया यहाँ, अगर आपको ये बंद हो गया या नहीं तो ये दोनों में कोई भी बंद हो गया था, ठीक है, मतलब ये बंद हो गया तो आपका जो सब कुछ आपका घर पे हर एक रूम में, सारे के सारे रूम में आपका पावर कट जाएगा, राइट। या ऐसे ई एल सी भी है, कोई भी रूम में अगर कोई अर्थ लीकेज या नहीं तो किसी का शॉक का वजह से अगर ट्रिप हो रहा है तो भी पूरा सप्लाई, घर का पूरा सप्लाई कट जाएगा। सो सबसे फर्स्ट डे आपको ये दोनों को देखना पड़ेगा, राइट। इसके बाद ये आपका हर एक रूम में या नहीं तो रूम पे ये दो पॉइंट पे आपको जितना भी फ्लेक्स है उतना पॉइंट्स पे आपको स्विच बोर्ड्स पे ये जा सकते हैं, ठीक है, राइट। ऐसे आपको एक दिखते हैं मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। इसके बाद आप देखेगा तो ये आपको मेन रूम पे हो गया है। इसके बाद हर एक रूम में आपको ऐसे एक स्विच बोर्ड जैसे दिखेगा, राइट फ्रेंड्स। जैसे स्विच बोर्ड जैसे दिखेगा तो इसमें आप देखेगा तो एक आपका रूम का लाइट के लिए, एक दूसरा लाइट के लिए, ये फ़ैन के लिए, फ़ैन का रेगुलेटर है, ठीक है, ऐसे कोई और फ़ैन के लिए, लाइट के लिए, ऐसा लाइट फैंस, ये आप देखेगा तो लाइट्स एंड फैंस के लिए ये जितना भी स्विचेस है वो आपको दिया हुआ था, राइट फ्रेंड्स। आपका घर का ही है, कुछ है ही नहीं है। इसके बाद एक प्लग पॉइंट नीचे आपको दिख रहे हैं, ये कोई भी आपको पावर पावर प्लग पॉइंट है, इसमें आप कोई रेफ्रिजरेटर का कनेक्शन है या वॉशिंग मशीन का कनेक्शन है, ठीक है, ऐसा आप इसको यूज़ कर सकते हैं, राइट। सो ये इसको बोलते हैं आप स्विच बोर्ड है। ऐसा स्विच बोर्ड आपको हर एक रूम पे आपको रहेगा, राइट। जैसा आप देखेगा तो दूसरा स्विच बोर्ड दिखा रहा हूँ, ये सिंपल स्विच बोर्ड है, जैसा आपको किचन या चिल्ड्रन बेडरूम में हो सकते हैं। इसमें एक चार्जिंग वाला जो प्लग है, ये जो बता रहा हूँ ये प्लग है, इसमें आपको पूरा सॉकेट है, इसमें आप प्लग घुसा के आप इसको जो प्लग वाला लोड से, ठीक है, पावर सॉकेट लोड से उसको आप ले सकते हैं। बाकी लाइट्स के लिए हो सकते हैं, राइट, ठीक है। सो ये है आपको एक सिंपल है कोई और रूम पे, ठीक है। ऐसा आपको एक और मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भी सिंपल है, एक मतलब नॉर्मल 5 एम्पियर का सॉकेट है और इसका स्विच है, ठीक है, और बाकी लाइट्स और फैंस के लिए, राइट फ्रेंड्स। सो ऐसा आपको स्विच बोर्ड्स आपको हर एक रूम में दिखेगा, राइट। सो ये आपका घर का सिस्टम है, राइट। सो अभी Substation कॉन्सेप्ट समझने के लिए आपका घर का भी अगर आप पीछे जाएगा तो ठीक है फ्रेंड। सो आपको ये आप समझ लीजिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको हर एक रूम पे ऐसा क्यों अलग-अलग प्लग बोर्ड लगा रहे, स्विच बोर्ड लगा रहे, राइट। फॉर एग्जांपल आपको आप देखेगा तो ये मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड ऑलरेडी है, लोग को ये डाउट आते हैं ये मेन एक बोर्ड ऑलरेडी है तो हर एक रूम पे अलग-अलग बोर्ड ऐसा क्यों है, ठीक है। अगर आप सोचेगा तो इसका रीज़न एक ही है, ठीक है, क्योंकि अगर आप इसी मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से आपको घर पे जितना भी रूम से हर एक रूम पे हर एक फ़ैन को यहाँ से ही आपको चलाना चाहते हैं तो केबल का लेंथ बढ़ जाएगा, आपका केबल का कॉस्ट बढ़ जाएगा। जब आप कभी भी कोई भी फ़ैन या लाइट का कोई इश्यू आता है तो आप इसको रेक्टिफाई करने में जो आपको कौन सी किसका ये और केबल ये सब पकड़ने में आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा ट्रबल शूटिंग में, ठीक है। सो बेसिकली आपको इनिशियल कॉस्ट है जो केबल कॉस्ट है और इसके बाद बाद में इसका जो सर्विसिंग या मेंटेनेंस कॉस्ट में कम करने के लिए, बहुत कम करने के लिए, ऑप्टिमम करने के लिए बेसिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, सबसे पहले एक आपको मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड रहेगा, इसके बाद आपको हर एक सबसे हर एक, अ, स्विच बोर्ड में, ठीक है, हर एक स्विच बोर्ड में आपको अलग-अलग हर एक स्विच बोर्ड में आप इसको अलग-अलग आपको इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, राइट। सो हर एक स्विच बोर्ड का सप्लाई कहाँ आएगा, इसका जो सप्लाई मेन सप्लाई आएगा आपका यहाँ से आएगा, मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से, right. So main distribution board से जितना भी ये सर्किट्स के यहाँ से आएगा, एक प्लग पॉइंट के लिए अलग आएगा, मतलब जैसे ही आपका रिक्वायरमेंट है। सो कॉन्सेप्ट आप समझ गए फ्रेंड, जैसे आपका घर पे रहते हैं, राइट, ऐसे ही ये आपका Substation पे ही रहेगा, ठीक है। जैसे आपको घर पे स्विच बोर्ड बोल रहे हैं ना, ऐसे ही आप Substation में भी आप बोलते हैं इसको स्विच बोर्ड बोलते हैं Substation में। जैसे जस्ट आपका घर पे जो स्विच बोर्ड है ऐसे ही है, सो Substation पे भी स्विच बोर्ड कैसे रहते हैं, ऐसे रहते हैं, राइट। अगर आप देखेगा तो जैसा आपका घर पे जो स्विच बोर्ड है, इसमें आप घर पे स्विच बोर्ड देख लीजिए एक एक लोड के लिए, जैसा एक ये आपका फ़ैन के लिए ये स्विच है, इसको ऑन ऑफ करने से आपका फ़ैन चल रहे हैं, ऐसे ये स्विच है आपका लाइट के लिए, ऐसे एज्यूम कर दीजिए, ठीक है। ऐसा, अ, Substation में भी जो स्विच बोर्ड रहते हैं वो स्विच बोर्ड में भी ऐसे ही एक एक क्यूबिकल, ठीक है, क्योंकि ये आपका, ये आपका एम वी का स्विच बोर्ड है, मतलब 6.6 के वी का स्विच बोर्ड है, इसीलिए आपको इतना बड़ा क्यूबिकल है, ठीक है। आपको घर पे तो बहुत छोटी छोटी लोड्स इसीलिए छोटी दिख रहे हैं, लेकिन आपको जो Industries में बहुत हेवी हेवी लोड्स, बहुत ज़्यादा रेटिंग का लोड्स रहते हैं, इसीलिए आपका बहुत बड़ा बड़ा पैनल जैसा ऐसे दिख रहे हैं, राइट। जैसा आपका एक एक स्विच है यहाँ, ठीक है, यहाँ जैसे एक एक स्विच है ऐसे ही यहाँ भी Substation है। Substation में जो स्विच है ये है, ठीक है, ये आपको स्विच है, इसको हम लोग ब्रेकर बोलते हैं, ठीक है। ये पूरा पैनल है एक एक लोड को चलाने, कोई एक मोटर को चलाने के लिए, ठीक है, कोई एक पैनल है कोई एक ट्रांसफार्मर को चार्ज करने के लिए, ऐसे एक एक मोटर के लिए एक एक ऐसे लेकर जा सकते हैं, राइट। इसको हम लोग स्विच बोर्ड बोलते हैं, Substation का स्विच बोर्ड है, ठीक है। इट्स सिमिलर टू आपका जो घर का स्विच बोर्ड है, ऐसे Substation में भी इसको स्विच बोर्ड बोलते हैं। अगर इसका जो सप्लाई है एच टी सप्लाई है, ठीक है, उसको फिर इसको एच टी स्विच बोर्ड बोलते हैं, या नहीं तो फॉर एग्जाम्पल 6.6 के वी का सप्लाई है तो इसको 6.6 के वी स्विच बोर्ड बोलते हैं, या 11 के वी का सप्लाई है तो 11 के वी का स्विच बोर्ड बोलते हैं, या 33 के वी या 66 के वी का सप्लाई है तो 33 या 66 के वी का स्विच बोर्ड बोलते हैं, ठीक है। Substation में ऐसे आपको एल टी स्विच बोर्ड बोलते हैं। एल टी स्विच बोर्ड भी ऐसे ही रहते हैं। इसमें आपको जैसे आपको एक एक, एक एक, एक मोटर के लिए ये ऑन है, एक मोटर के लिए दूसरे है, ऐसा आपको अलग-अलग दिया जाता है। जस्ट लाइक आपका जो घर पे कैसे है फ्रेंड्स, आपका ऊपर नीचे भी है, राइट। जैसा ऊपर है एक फ़ैन के लिए, नीचे एक और सॉकेट दिया गया था, ऐसे यहाँ भी आपको एच टी में ऐसे दे नहीं सकते, रेटिंग ज़्यादा है और साइज़ का कंस्टेंट का वजह से। लेकिन एल टी में क्या होता है, आपका रेटिंग कम है, साइज़ का कम करने के लिए, पैनल का साइज़ लेंथ, लेंथ और विड्थ कम करने के लिए आपको ऊपर नीचे पैनल देते हैं रेटिंग के हिसाब से। और छोटा रेटिंग है तो आप ऐसे यहाँ देखें तो पाँच, पाँच पैनल एक ही वर्टिकल में, ठीक है, एक ही वर्टिकल में आपको पाँच पैनल दिख रहे हैं, राइट। सो ऐसा आपको Substation में जो स्विच बोर्ड से, जैसा घर का स्विच बोर्ड है ऐसे Substation का अंदर भी स्विच बोर्ड्स रहते हैं, ठीक है। सो जैसे आपको घर में जैसे डिस्ट्रीब्यूट हो रहता है, ऐसे आपको Substation का अंदर भी सिमिलरली है, ठीक है, सिमिलर वे में आपका अलग-अलग स्विच बोर्ड्स रहते हैं। सो Substation का अंदर जो मेन कंपोनेंट है, जैसा घर का अंदर Electrical system में जो कंपोनेंट है स्विच बोर्ड होते हैं, ऐसा Substation का अंदर भी जो मेन कंपोनेंट है वो स्विच बोर्ड होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। वो स्विच बोर्ड क्यों ऐसा Substation में ही रहते हैं, क्यों हमारा पावर प्लांट से सीधा हर एक यूनिट में आपको एक एक क्यों नहीं जाता है, जैसा मैं आपको बताया था केबलिंग कॉस्ट कम करने के लिए और बाद में इसका मेंटेनेंस या नहीं है तो ओवरहॉलिंग का कॉस्ट कम करने के लिए और इसको ऑप्टिमाइज़ करने के लिए स्टार्ट है इसका कॉस्ट को, फिर हम लोग Substation का कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। से ये आपका पार्ट वन का वीडियो है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग Substation का अंदर और क्या-क्या कंपोनेंट्स रहते हैं उसके बारे में इन डिटेल बताएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। चलो friends, thank you friends and please watch our videos for more and interesting videos. Thank you friends.